Hello all, welcome to Ekeeda. Guys, previous video में हमने Discharge of Contract ये टॉपिक स्टार्ट कर दिया था और हमने उसके दो मोड्स भी देखे थे, जो कि है by performance and by mutual agreement और कंसेंट। आज हम Discharge of Contract का जो थर्ड मोड है, that is by impossibility of performance, इस पे डिस्कस करेंगे। सो, टॉपिक का नाम पढ़ के थोड़ी बहुत आइडिया तो आ चुकी होगी कि Impossibility of Performance होता क्या है। सो, यहाँ पे एकदम सिंपल लैंग्वेज में इसे एक्सप्लेन करते हैं कि यहाँ पे हम अपना Contract इसलिए डिस्चार्ज कर रहे हैं because अब वो जो Contract है वो इम्पॉसिबल हो चुका है परफॉर्म करने के लिए। ठीक है, हम अपना Contract कैंसिल क्यों कर रहे हैं? Because अब Contract का जो Performance है वो इम्पॉसिबल हो चुका है। मतलब कि हम अब हमारा जो Contract है वो परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए हम उसे डिस्चार्ज कर रहे हैं। सो, अभी देखते हैं कि ऐसी कौन सी सिचुएशंस है जहाँ पे हमारा Contract इम्पॉसिबल हो जाता है Performance के लिए। सो बेसिकली मेजर तो दो ही रीजंस है, फर्स्ट है प्री कॉन्ट्रैक्चुअल और दूसरा है पोस्ट कॉन्ट्रैक्चुअल। अभी प्री कॉन्ट्रैक्चुअल क्या होता है? ये ऐसी सिचुएशन है कि जहाँ पे हमारा Contract इनिशियल फेज से ही, initial phase as in starting से ही वो इम्पॉसिबल होगा। ठीक है, और जब दो पार्टीज Contract में एंटर करने की सोच रहे हैं, माइंड it, यहाँ पे Contract परफॉर्म नहीं हुआ है, यहाँ पे सिर्फ दो पार्टीज सोच रहे हैं Contract में एंटर करने के लिए, और वो टाइम पे भी Contract जो था वो इम्पॉसिबल था। अब आपके दिमाग में ये क्वेश्चन होगा कि जब पता है कि ये Contract परफॉर्म नहीं हो पा रहा है या ये Contract स्टार्टिंग से ही इम्पॉसिबल है, तो कोई भी इंडिविजुअल इसमें एंटर क्यों होना चाहेगा? सो, वही हम सिचुएशंस देखते हैं कि ऐसी कौन सी सिचुएशंस है जहाँ पे इंडिविजुअल्स एंटर करते हैं ऐसे इम्पॉसिबल Contract में। सो फर्स्ट है known to both the parties. अब अगेन यहाँ पे एक क्वेश्चन आ जाएगा कि जब दोनों पार्टीज को पता है कि ये Contract इम्पॉसिबल है, फिर भी दोनों एंटर क्यों कर रहे हैं? सो गाइज, ये एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन है। ऑब्वियसली हमारे रियल वर्ल्ड में ये एग्जाम्पल या ये सिनेरियो इतना ज़्यादा नहीं होता है, हार्डली कभी-कभी किसी केस में हो सकता है। अगेन I am repeating, हो सकता है, होता ही है, ऐसा ज़रूरी नहीं है। सो, ये समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल देखते हैं। सो, हमारे एग्जाम्पल में दो इंडिविजुअल्स हैं, एक इंडिविजुअल ये है और एक इंडिविजुअल एक ये पढ़ा लिखा एजुकेटेड इंडिविजुअल है। अब हुआ क्या है, ये जो इंडिविजुअल है जो खुद को एक जादूगर या खुद को भगवान मान रहा है, और वो ये सबको प्रॉमिस कर रहा है कि अगर आप मुझे वन करोड़ रुपीस देते हो तो मैं आपको इमॉर्टल बना देता हूँ। इमॉर्टल मतलब जो कभी मर नहीं सकता। ठीक है, वो सबको ये प्रॉमिसेस कर रहा है कि मुझ में ऐसी शक्तियाँ हैं, मैं भगवान हूँ और मैं अपनी शक्तियों का यूज़ करके आपको इमॉर्टल बना दूंगा।
और ऑब्वियसली ये इंडिविजुअल ने इसका ये जो भाषण है या इसकी जो ये दावा कर रहा है ये, ये सुन लिया। अब ये इंडिविजुअल को वो देखना है कि ऐसा सच में हो सकता है या नहीं हो सकता है। अब ऑब्वियसली ये पढ़ा लिखा इंडिविजुअल है, उसे इतना तो पता ही है कि कोई भी इंडिविजुअल कभी भी इमॉर्टल नहीं हो सकता, बट उसे फिर भी ट्राई करना है, देखना है कि चलो देखते हैं, कुछ लूज करने के लिए तो है नहीं, so will give it a try कि देखते हैं कि सच में ऐसा होता है या नहीं। अगर हो चुका तो ऑब्वियसली काफ़ी अच्छी बात है, अगर नहीं भी हुआ तो भी कुछ नहीं। तो इसलिए ये इंडिविजुअल भी कहता है कि ठीक है, मुझे आपका ये प्रॉमिस मैं एक्सेप्ट करता हूँ, अब मुझ पे वो जादू कीजिए और मुझे देखना है कि मैं इमॉर्टल हो जाता हूँ कि नहीं। सो ये एग्जाम्पल है कि जहाँ पे दोनों पार्टीज़ को पता होता है कि ये इम्पॉसिबल है, फिर भी दोनों पार्टी जो है वो Contract के लिए रेडी हो जाते हैं। नेक्स्ट है अननोन टू बोथ। अब अननोन टू बोथ ये भी हमने एग्जाम्पल ऑलरेडी देखा था मिस्टेक ये वाले टॉपिक में। सो एक बार फिर एग्जाम्पल देखते हैं। सपोज कि ये कट दिस, सो ये एग्जाम्पल क्या कहता है कि हमारे ये एग्जाम कट दिस, सो हमारे ये एग्जाम्पल में दो इंडिविजुअल्स है, एक इंडिविजुअल जो सेलर है और दूसरा इंडिविजुअल जो बायर है। दोनों के बीच में हॉर्सेस को लेके डील हो रही है। अगेन हम प्री कॉन्ट्रैक्चुअल पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पे Contract पूरा नहीं हुआ है, दोनों सिर्फ Contract को लेके बातें कर रहे हैं। सो दोनों के बीच में डील हो रही है हॉर्सेस को लेके, और जब ये डील हो रही थी साइमल्टेनियसली जहाँ पे ये हॉर्सेस थे वो स्टेबल में से ये दोनों हॉर्सेस जो है वो चोरी हो गए। अब यहाँ पे दोनों पार्टीज को ये नहीं पता है। अब हॉर्सेस चोरी होने की वजह से क्या हो जाएगा कि ये Contract जब बनेगा तब ये Contract परफॉर्म हो ही नहीं पाएगा, बिकॉज जो सब्जेक्ट मैटर है वो है ही नहीं। ठीक है, सो ये था unknown to both the parties. अब आ जाते हैं known to one, that is impossibility known to one. और ऑब्वियसली हमें ये अच्छे से पता है, जब एक इंडिविजुअल को पता होता है और दूसरे इंडिविजुअल को नहीं पता होता है चीज़ें, और फिर भी फर्स्ट इंडिविजुअल अगर झूठ बोल रहा है, जानबूझ के वो झूठ बोल रहा है, सब कुछ पता होने के बावजूद भी, उसे हम कहते हैं फ्रॉड। तो ये जो सिचुएशन है वो हो जाती है फ्रॉड की। ठीक है, अब आ जाता है हमारे सेकेंड सिचुएशन पे जो है पोस्ट कॉन्ट्रैक्चुअल। अब पोस्ट कॉन्ट्रैक्चुअल क्या है, जब Contract बन रहा था तभी वो Performance के बिल्कुल ही पॉसिबल था, इसलिए दो इंडिविजुअल्स ने वो Contract साइन किया या वो Contract एंटर होने के लिए रेडी हो गए। बट साइमल्टेनियसली ऐसी सिचुएशन आ गई जिसके वजह से अभी वो Contract परफॉर्म नहीं हो सकता, अभी वो Contract परफॉर्म करने के लिए इम्पॉसिबल बन गया है। सो, ऐसी सिचुएशंस क्या है? सो फर्स्ट है डिस्ट्रक्शन। ऑब्वियसली जो सब्जेक्ट मैटर है अगर वो ही डैमेज हो गया, ठीक है, वो ही डिस्ट्रक्ट हो गया, तो Contract यहाँ पे हम परफॉर्म ही नहीं कर पाएंगे। सो ये था डिस्ट्रक्शन।
दूसरा है नॉन ऑकरेंस। अब ये नॉन ऑकरेंस क्या होता है? सपोज कि एक इंडिविजुअल अपना एक म्यूजिकल कॉन्सर्ट रखने वाला था एक थिएटर में, ठीक है, उसने डिसाइड कर लिया एक थिएटर या एक प्ले ग्राउंड पे वो अपना एक थिएटर, अ, कर दिस, वो अपना एक म्यूजिकल कॉन्सर्ट रखने वाला था। बट ऐसे हो गया कि बाढ़ आ गई, या फिर अगर थिएटर की बात करें तो वहाँ पे शॉर्ट सर्किट हो गया, अगर ग्राउंड की बात करें तो वहाँ पे बाढ़ आ गई और पूरा जो, अ, सेटअप किया था वो पूरा सेटअप डैमेज हो चुका है। सो अभी डैमेज सेटअप पे तो वो अपना कॉन्सर्ट नहीं कर सकता। सो जिस वो कॉन्सर्ट के लिए जैसे सेटअप की ज़रूरत है अब वैसा सेटअप नहीं रहा, ठीक है, नॉन ऑकरेंस, और इसके वजह से वो कॉन्सर्ट परफॉर्म करना इम्पॉसिबल हो चुका है, ठीक है। नेक्स्ट है चेंज ऑफ लॉ। ऑब्वियसली इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है प्लास्टिक बैन, ठीक है, कि पहले प्लास्टिक पॉलीथिन जो बैग्स थे वो, अ, गवर्नमेंट ने उसके लिए परमिशन दी थी, बट साइमल्टेनियसली ऐसी सिचुएशन आ गई कि चेंज हो चुका है लॉ में, गवर्नमेंट ने अपने रूल्स रेगुलेशंस चेंज किए हैं, जिसके वजह से अब वो Contract हम परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। नेक्स्ट है डेथ। ऑब्वियसली, अ, अगर दोनों पार्टी में से किसी एक पार्टी की डेथ हो जाती है और अगर वो Contract हमारा पर्सनल क्वालिटीज़ पे डिपेंड है, पर्सनल क्वालिटीज़ मतलब क्या कि मेरे अलावा और कोई मेरे बिहाफ पे ये Contract परफॉर्म नहीं कर पाएगा। इसका एग्जाम्पल लेते हैं, सपोज, अ, कि दो इंडिविजुअल्स हैं, एक डायरेक्टर है और एक सिंगर है, और डायरेक्टर ने वो सिंगर को अपनी मूवी के लिए साइन करवाया है कि आपका एक सॉन्ग रहेगा तो आपको वो सॉन्ग जो है वो गाना है, और ऐसे हो जाता है कि वो जो सिंगर है उसकी डेथ हो जाती है। अब जो वो सिंगर है, जो डायरेक्टर ने दिमाग में रखा था कि अच्छा ये सिंगर है, ये अगर हीरोइन है तो ये हीरोइन के लिए इसी की आवाज़ होनी चाहिए, या ये जो गाना है वो इसी के आवाज़ में वो गाना होना चाहिए, अब इसके बिहाफ पे कोई और तो नहीं गा सकता उसके फैमिली मेम्बर्स या उसके पार्टनर्स। तो जहाँ पे पर्सनल क्वालिटीज़ इन्वॉल्व होती है और अगर इस सिचुएशन में ऐसे डेथ हो जाती है तो वो Contract हो जाएगा इम्पॉसिबल। अब वो डायरेक्टर क्या करेगा कि ये सिंगर के बदले किसी और सिंगर को लेगा, या तो वो गाना ही ड्रॉप कर देगा कि वैसा सिचुएशन का गाना ही नहीं चाहिए because और कोई मिल नहीं रही है वैसी सिंगर, या तो अगर मिल जाती है बट सेम वो सिंगर के जैसे नहीं होगी, ठीक है। नेक्स्ट है वॉर सिचुएशन। ऑब्वियसली ये भी हमें पता है कि अगर दो कंट्रीज़ में वॉर लाइक सिचुएशन हो जाती है सो वहाँ पे जितने भी कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं वो कैंसिल करने पड़ते हैं, ठीक है। अभी हम देखते हैं गाइस, लॉ है सो ऑब्वियसली एक्सेप्शंस तो होंगे ही। सो एक्सेप्शंस क्या है, मतलब कौन से केस में हमारा Contract कैंसिल नहीं हो सकता। तो फर्स्ट है डिफ़िकल्टी ऑफ Performance. ऑब्वियसली हम ऐसे नहीं बोल सकते कि यार बहुत डिफ़िकल्ट है ये परफॉर्म करना, चलो कैंसिल कर देते हैं, नहीं।
नेक्स्ट है commercial impossibility. Commercial impossibility is कि सपोज हमारे लिए वो Contract प्रॉफिटेबल नहीं रहा अभी, कि शेयर्स के दाम गिर गए या ऐसी कोई सिचुएशन आ गई जिसकी वजह से Contract की प्राइस कम हो जाती है, तो उसके बेसिस पे हम कैंसिल नहीं कर सकते। सो नेक्स्ट है strike, lockouts, riots and civil disturbances. अब इसका मतलब क्या है, सपोज कि हमारे सोसाइटी में कुछ इम्बैलेंस हो रहा है, जैसे स्ट्राइक्स चल रही है, रायट्स चल रहे हैं, लॉकआउट्स हो रहे हैं, और ये सिचुएशन का फ़ायदा लेके हम ये बोल रहे हैं कि चलो Contract जो है वो कैंसिल करते हैं because strike हो चुकी है या फिर लॉकडाउन हो चुका है, अब ये Contract हम परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। बट लॉ इसकी परमिशन नहीं देता है। लॉ क्या बोलता है कि अगर स्ट्राइक होगा या लॉकआउट होगा या इवन लॉकडाउन होगा, ये जो सिचुएशन होता है वो थोड़े टाइम पीरियड के लिए होता है। जैसे ही ये सब ख़त्म हो जाएगा या वापस जो है हम रेगुलर मोड पे आ जाएंगे, तभी आप आपका Contract जो है वो पूरा कर सकते हो। सो इवन स्ट्राइक सिचुएशन है या लॉकआउट सिचुएशन है, हम अपना Contract डिस्चार्ज नहीं कर सकते। नेक्स्ट है पार्शियल इम्पॉसिबिलिटी। अब ये इंपॉर्टेंट है। अब इसके लिए क्या बोला है कि सपोज हमारे पूरे Contract में एक छोटा सा पार्ट ऐसा है जो इम्पॉसिबल है करने के लिए, बट हम वो पार्ट को सेपरेट कर सकते हैं, सेपरेबल है वो। सो यहाँ पे लॉ क्या बोलता है, अगर वो सेपरेबल है तो वो पार्ट को सेपरेट कर दो और बाकी जो आपका पूरा Contract है उससे आप परफॉर्म कर दो। ठीक है, एक छोटा सा पार्ट इम्पॉसिबल है, इसके वजह से आप पूरा Contract डिस्चार्ज नहीं कर सकते। अगर वो सेपरेबल है तो आपको उसे सेपरेट करना है, या अगर रिवाइजेबल है कि रिवाइज कर सकते हो आप उसे, तो रिवाइज कर दो और Contract जो है वो पूरा कर दो। लास्ट है default of third party relied upon by promisor. अब इसे समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे कि यहाँ पे तीन इंडिविजुअल्स हैं, ये Contract का सिनेरियो है। ये ए इंडिविजुअल है जो कि बायर है, बी इंडिविजुअल जो सेलर है, और ये थर्ड पार्टी है। ठीक है, अब ए जो है, जो बायर है, वो बी इंडिविजुअल से, जो सेलर है, इससे रॉ मटेरियल्स लेने वाला था। ठीक है, अब बी रॉ मटेरियल्स किससे लेने वाला था, थर्ड पार्टी से। ये कोई एक थर्ड पार्टी है जो ये रॉ मटेरियल्स में डील करती है, ये थर्ड पार्टी बी को देने वाली थी और फिर वो जो रॉ मटेरियल्स है वो ए इंडिविजुअल को देने वाला था। अब हुआ ऐसे कि ये थर्ड पार्टी की डेथ हो जाती है, या ये थर्ड पार्टी बीमार हो जाती है, या ये थर्ड पार्टी का कुछ रीजंस के वजह से वो ये रॉ मटेरियल्स बी को नहीं दे पाता। ठीक है, अब बी के पास तो रॉ मटेरियल है ही नहीं, तो बी ऐसे नहीं बोल सकता कि मैं इसके ऊपर रिलाय था, ये मुझे देने वाला था, अब इसने ही मुझे नहीं दिया, सो मेरे पास कोई रॉ मटेरियल नहीं है, चलो ये Contract जो है वो डिस्चार्ज करते हैं। नहीं, लॉ इसकी परमिशन नहीं देता है। लॉ क्या बोलता है, अगर इसके पास नहीं है, अगर ये थर्ड पार्टी है जो जिस पे आप रिलाय थे और जो नहीं कर पाया है, तो कोई और पार्टी होगी या मार्केट में किसी और के पास वो रॉ मटेरियल्स होंगे, सो आपको वो रॉ मटेरियल्स लेके ए इंडिविजुअल्स को देने हैं।
सो लॉ क्या कहता है कि ऐसे कोई थर्ड पार्टी अगर इन्वॉल्व है और आप उसके ऊपर रिलाय हो, अगर वो डिफ़ॉल्ट हो जाती है, मतलब वो Contract नहीं परफॉर्म कर पा रही है, तो आप उसके वजह से आप दोनों का Contract डिस्चार्ज नहीं कर सकते। ठीक है। सो गाइज ये था हमारा आज का टॉपिक। एक क्विक रिवीजन कर लेते हैं कि इम्पॉसिबिलिटी बेसिकली दो टाइप्स में होती है। फर्स्ट है प्री कॉन्ट्रैक्चुअल, दूसरा है पोस्ट कॉन्ट्रैक्चुअल। प्री कॉन्ट्रैक्चुअल जो इनिशियल से ही, स्टार्टिंग से ही Contract इम्पॉसिबल हो जाएगा। और जो हमने एग्जाम्पल्स देखे उसमें जो फर्स्ट एग्जाम्पल था या फर्स्ट जो मोड था वो है नोन टू बोथ। जैसे मैंने बताया कि ये काफ़ी हाइपोथेटिकल है, ये हमारे रियल सिचुएशन में या रियल लाइफ में उतना ये नहीं होता है। और ये समझने के लिए हमने एक एग्जाम्पल देखा था कि यहाँ पे एक इंडिविजुअल है जो प्रॉमिस कर रहा है कि अगर आप मुझे वन करोड़ रुपीस देते हो तो मैं आपको इमॉर्टल बना देता हूँ। इमॉर्टल मतलब जो कभी मर नहीं सकता। सो ये इंडिविजुअल को ट्राई करना है कि चलो देखते हैं कैसे होता है, अगर हो गया तो ऑब्वियसली मैं इमॉर्टल हो जाऊँगा। तो इसलिए दोनों Contract में एंटर करते हैं, बट जहाँ पे दोनों को पता है कि ये चीज़ बेसिकली पॉसिबल नहीं है। नेक्स्ट है अननोन टू बोथ। इसके लिए भी हमने ये एग्जाम्पल देखा कि यहाँ पे दो इंडिविजुअल है, एक सेलर और एक बायर, जो हॉर्सेस में डील करने वाले हैं, बट जैसे ये Contract की बात कर रहे हैं वही टाइम पे ये हॉर्सेस जो होते हैं वो चोरी हो जाते हैं और ये दोनों को पता नहीं है और दोनों भी Contract में एंटर हो जाते हैं। नेक्स्ट है नोन टू वन। हमें पता है जब नोन टू वन की बात होती है तो वो फ्रॉड होता है। फिर है पोस्ट कॉन्ट्रैक्चुअल। पोस्ट कॉन्ट्रैक्चुअल मतलब कि जब Contract में एंटर कर रहे थे दोनों पार्टीज तभी वो Contract पॉसिबल था, बट सिचुएशंस ऐसी आ गई है कि अभी वो Contract परफॉर्म नहीं हो सकता। डिस्ट्रक्शन, ऑब्वियसली वो सब्जेक्ट मैटर डैमेज हो गया, वो सब्जेक्ट मैटर ही नहीं रहा तो हम Contract परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। दूसरा है नॉन ऑकरेंस। इसके लिए मैंने एक एग्जाम्पल दिया था कि सपोज एक इंडिविजुअल है जिसको अपना म्यूजिकल कॉन्सर्ट रखना है और वो कॉन्सर्ट सपोज कि ग्राउंड पे रखता है और उसने सारी सेटअप कर ली है ग्राउंड पे, table, chairs, audio systems, lighting, सारा कुछ उसने सेटअप कर लिया है। अब हुआ ऐसे कि वहाँ पे तूफ़ान आ गया या बाढ़ आ गई, बहुत ज़्यादा बारिश हो गई, जिसकी वजह से वो सारा सेटअप जो है वो बिगड़ गया, ख़राब हो चुका। सो, अब ऐसे सेटअप में वो कॉन्सर्ट तो नहीं कर पाएगा, सो इसलिए वो Contract डिस्चार्ज हो जाएगा, because अब वो जो Performance है वो इम्पॉसिबल है, because जैसा सेटअप चाहिए था वो Contract पूरा करने के लिए वैसा सेटअप अब नहीं रहा। ठीक है। नेक्स्ट है चेंज ऑफ लॉ। ऑब्वियसली जब हमने Contract साइन किया था या Contract में एंटर किया था तभी रूल्स रेगुलेशंस कुछ और थे। इसका मैंने एग्जाम्पल पॉलीथिन बैग्स दिया कि पहले गवर्नमेंट ने परमिशन दी थी पॉलीथिन बैग्स के लिए, सो, सारे इंडिविजुअल्स उसमें डील कर रहे थे, सारे इंडिविजुअल्स एज इन जो पॉलीथीन बैग्स में डील कर रहे हैं। बट गवर्नमेंट ने एक दिन बोल दिया कि नहीं, अब से प्लास्टिक जो है वो बैन है। सो इसके बाद जितने भी वो जो कॉन्ट्रैक्ट्स थे अब वो कॉन्ट्रैक्ट्स परफॉर्म नहीं हो पाएंगे बिकॉज गवर्नमेंट ने बैन कर दिया है, तो वो सारे कॉन्ट्रैक्ट्स उनको डिस्चार्ज ही करने पड़ेंगे। नेक्स्ट है डेथ। यहाँ पे भी हमने एक एग्जाम्पल देखा कि एक सिंगर है जिसको एक डायरेक्टर ने साइन करवाया है अपने मूवी के लिए, बट वो सिंगर की डेथ हो जाती है। अब मैंने यहाँ पे ये सिंगर का एग्जाम्पल क्यों लिया, बिकॉज मुझे यहाँ पे आपको पर्सनल क्वालिटी ये एक टर्म बताना था, ठीक है। अब यहाँ पे सिंगर के बदले या सिंगर के बिहाफ पे कोई और उसकी फैमिली में से या उसके सेक्रेटरीज नहीं गा सकते, ठीक है। हमने Contract में पढ़ा है कि अगर डेथ हो भी जाती है तो उसके बिहाफ पे कोई और परफॉर्म कर लेगा, जैसे बाइंग एंड सेलिंग की बात हो जाती है तो वो कोई और बिहाफ पे हमारे कर सकता है। बट यहाँ पे जब मैं पर्सनल क्वालिटीज़ की बात करूँ, अब जैसी उसकी आवाज़ है सेम आवाज़ किसी और की हो ही नहीं सकती, ठीक है। जैसे वो गाती है उस हिसाब से कोई और नहीं गा सकता। तो यहाँ पे पर्सनल क्वालिटी है उसकी, और वो पर्सनल क्वालिटी के वजह से ही डायरेक्टर ने उसको साइन करवाया था, बट अब वो ही नहीं रही। और ऑब्वियसली पर्सनल क्वालिटी की जब हम बात करते हैं तो हमारे बिहाफ पे कोई और भी वो नहीं पूरा कर सकता, इसलिए यहाँ पे Contract जो है वो इम्पॉसिबल हो चुका है। नेक्स्ट है वॉर। ऑब्वियसली ये भी हमने बहुत एग्जाम्पल्स में देखा है कि अगर दो कंट्रीज़ के बीच में वॉर सिचुएशन आ जाती है तो जितने भी Contract होते हैं वो सारे डिस्चार्ज करने पड़ते हैं। उसके बाद गाइज ये लॉ है, हर चीज़ के यहाँ पे एक्सेप्शंस होते हैं। सो इसका भी हमने एक्सेप्शन देखा कि कौन सी सिचुएशंस है जहाँ पे हम Contract को डिस्चार्ज नहीं कर सकते। तो फर्स्ट था डिफ़िकल्टी ऑफ Performance, ऑब्वियसली कि डिफ़िकल्ट हो चुका है या बहुत हार्ड है ये परफॉर्म करना, अब हम परफॉर्म नहीं कर सकते, ऐसे एक्सक्यूजेस देखिए हम Contract को डिस्चार्ज नहीं कर सकते। दूसरा कमर्शियल Impossibility. कमर्शियल Impossibility मतलब इकोनॉमिकल, ठीक है कि अभी Contract जो है हमारे लिए उतना प्रॉफिटेबल नहीं रहा, हमने तो एक करोड़ के लिए सोचा था बट अभी सिचुएशन ऐसी आ गई है कि Contract लाखों में आ गया है, तो हमारा काफ़ी नुकसान है, ये प्रॉफिटेबल नहीं है, और ये एक्सक्यूजेस देखिए आप Contract को डिस्चार्ज नहीं कर सकते। नेक्स्ट है strike, lockouts, riots, civil disturbances. क्या हमारे सोसाइटी में कुछ ऐसे इम्बैलेंस हो चुका है, राइट्स हो चुके हैं या स्ट्राइक्स हो चुके हैं जिसकी वजह से हम डिस्चार्ज कर रहे हैं Contract को। बट लॉ क्या कहती है कि आप ऐसे सिचुएशन पे Contract डिस्चार्ज नहीं कर सकते, आप यहाँ पे रुकोगे, थोड़ा और एक्सटेंड करोगे और जैसे ही सारी सिचुएशन नॉर्मल हो जाती है उसके बाद आप Contract पूरा करोगे। पार्शियल Impossibility कि Contract का एक पार्ट इम्पॉसिबल है परफॉर्म करने के लिए, बट वो पार्ट सेपरेबल हो सकता है, सो वो सेपरेट करके या रिवाइज करके आपको Contract पूरा करना है।
Default of third party. Obviously इसके लिए भी हमने एक एग्जाम्पल देखा कि ये दो इंडिविजुअल्स है और ये थर्ड पार्टी है, और ये बी इंडिविजुअल जो सेलर था वो थर्ड पार्टी पे रिलाय था और थर्ड पार्टी उसको रॉ मटेरियल्स नहीं दे पाई, और ये एक्सक्यूज़ देके या ये रीज़न देके बी इंडिविजुअल ने Contract डिस्चार्ज करने की बात की। बट लॉ क्या बोलता है, आप ऐसे थर्ड पार्टी के वजह से आप दोनों का Contract डिस्चार्ज नहीं कर सकते। अगर ये आपको रॉ मटेरियल नहीं दे रहा है तो मार्केट में कोई और इंडिविजुअल्स होंगे जो आपको रॉ मटेरियल देंगे, तो उनसे रॉ मटेरियल्स लेके आपको आपका जो Contract है वो पूरा करना है। सो गाइज, ये था आज का topic, that is impossibility of performance. जो दूसरे मोड्स है Discharge of Contract के वो हम नेक्स्ट वीडियोस में देखेंगे। तब तक be happy and happy learning. Thank you.